सिर्शा के जनता भवन रोड परस्तित किसान मजदूर कैंटीन फसली सीजन में किसानों वश्रमिकों के लिए कारगर सावित हो रही है इस कैंटीन में 10 रुपए थाली के हिसाब से भोजन उपलग्द करवाया जाता है रोटी चावल वर तीन सबजियां एक थाली में परोसी जाती है कैंटीन की प्रभारी ने बताया कि प्रती दिन 250 के करीब थाली इस कैंटीन में तयार होती है बाजार में जहां खाना कम से कम 40 रुपए थाली मिलता है तो वहीं मंडी में स्थापित इस कैंटीन में मात्र 10 रुपए में भोजन दिया जाता है उन्होंने कहा कि कैंटीन में स्वेम सहायता समू की महिलाएं भोजन बनाती हैं जिसे महिलाओं को भी रोजगार मिल रहा है तो हम 10 रुपए थाली दे रहे हैं पर हमें 15ुपए साप सीटी मिलती हैं तो हम देáveis काम करते हैं क्रोना के चक्र में हमारी कोई छुट्टी नहीं हुकी करो ना काल में भी आते रहे हैं साधे आठ से लेके चार बज़ दक हमारा काम होता है यहां पे जिसकी वज़से गरीब लोगों को बहुत खाने में मदद मीली है स्वेम सहायता समू की महिलाओं ने कहा कि मार्केट कमेटी द्वारा उन्हें प्रती थाली 15 रुपे का भुगतान किया जाता है उन्होंने कहा कि सरकार को इस तरह की और कैंटीन भी खोलनी चाहिए ताकि महिलाओं को रोजगार और लोगों को सस्ता भोजन मिल सके जहां काम कर ईहूं बहूत अच्छा काम है मेरा गल कांग जोराओं बहुत मुश्किल था अब बहुत अच्छा चल रहा ए ठीक है मेरा काम भी थी बहुत वदिया साड़क जारा हुई यंदा सी ग्रीब सी जी, सानुमेंत करनू भी मिल गया जी, साड़ा वी वदिया के जारा हुई यंदा तन्यवाद जी सरांदा जिनने सानु भी पेठ पारनू खाना दिता।